इस वक्त हम मौझूद हैं उरी के एलोसे इलाके सलामाबाद में और यहां से मैं आपको बता दू महज 12 किलोमेटर की दूरी पर पाकिस्तान है और इस वक्त मैं खड़ी हूँ यहां पर आप देख सकते हैं बोड में ट्रेट फैसिलिटेशन सेंटर सलामाबाद उरी है और से पाकिस्तान है और अगर बात करें 2014 में जो पुलवामा अटैक हुआ उसके बार ट्रेड बंद हो गया इंडिया पाकिस्तान के बीच में दूरियां शुरू हो गई पर उसके अब काफी वक्त हो गया है और हर बार जो लोग हैं लोकल्स हैं उनका यह कहना है कि हमें फाइदा होता था जब ट्रेड वहां से यहां यहां से वहां होता तो मिह फाइदा होता था और यह त्रेड फेसिलिटेशन सेंटर सलमाबाद है इसे दुबारा से शुरू करने की जरूरत है मेरी साथ एसस वकत एक लोक हम उजूपहर जादा करेंगे उननीस से लेंगे आर 12 साल infrastructure आप देखिए यहां कितना बड़ा और इसके साथ-साथ जो कारवाइन अमन चलती थी बस यहां इस रोड से उस चीज़ से भी काफी फाइदा मिला यहां के लोग को ट्यूरिजम को बड़ा बूस्ट मिला था और ज्यादा यहां के अगराब बात करें इस ट्रेट फैसलिटेशन सेंटर की वहां से गाड़ यहां आती थी यहां यहां से वहां जाती थी उस चीज़ से क्या होता था यहां के जो लोकल लेबर कलास है उसको ज्यादा बूस्ट मिलता था और इसके साथ-साथ जो लोग आते थी वो इस ट्रेट फैसलिटेशन सेंटर को देखने जरूर आते थी कि वहां से क्या यहां आता है यहां से क्या वहां जाता है तो उस चीज़ से काफी लोगों को यहां फाइदा भी हुआ लोगों ने अच्छे खासे पैसे भी कमाई और लोगों की जिन्दग जो कहीं न कहीं अब उपर उठने ही वाली थी कि 2014 का पूलों माय टैक होगा आपको फुद बताए 14 फरवरी को उसकी भी जो है एन्वरसरी वह भी है तो उस चीज़ को देखते हुए फिर जो है गवर्मेंट ने एक बड़ा प्लान लिया कि इसको बंद कर दिया जाएगा और आज आठ नौ साल होने वाले हैं इस ट्रेट फैसल सेजन सेंडर को इसका ताला नहीं खुला है कभी भी इन 9 सालों में यह बंद पड़ा है करोड़ रुपे का इंट्रस्रक्चर यहां पर लगा हुआ है लेकिन अभी तक यह किसी काम के नहीं यहां के लोग के लिए खुल जाता है तो कितना बदलाव आएगा इनकी जिंदगी में कितना फाइदा यहां पर रहने वाले लोग को हो सकता है फाइदा और बदलाव यह दोनों चीज़े अगर आप बात करेंगे लोकल लेबर क्लास के लिए क्योंकि एंप्लॉई जो है उनके अलग बात है लेकिन लोग कर लेबर क्लास को यहां से ऊड़ी जाना पड़ता है लेबरिंग के लिए और वहां आपको खुद पता है चेक पॉइंट जब आप उस चीज़ को लोड अनलोड करने के लिए यहां के लेबर की जूरत पड़ती थी यहां पे टेकनिकल स्टाफ जो था वो लोकल का था और इसके साथ-साथ जो गाड़ी के हमाल जो होते हैं वो भी लोकल लेबर थे तो उस चीज़ से यहां के जो एकॉनमिकली बैकवर्ड क् मिलेगी जी बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ जीने बहुत अच्छे से समझाया हमें कि कितना दूर है यहां से पाकिस्तान और कितना फाइदा लोगों के लिए एक नई सुबा हो सकती है अगर इस ट्रेट फेसलिटेशन सेंटर को दुबारा से शुरू किया जाए तो लोस बस में हुत राइदान शब्मिल 돼ए कितना और क burial काउम से जाणों क में हमें का जाम किना पीं ई смुगनर पींग।